यार इमरजेंसी में ऐसे बहुत सारे हमारे दोस्त लोग हैं जिनको पैसे की ज़रूरत होता है। अगर आपके पास एक क्रेडिट कार्ड है और इमरजेंसी रात में आपको मेडिकल इमरजेंसी आ जाता है, पैसे की ज़रूरत पड़ता है, तो तुरंत क्रेडिट कार्ड से Bank Account में पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। कैसे करेंगे पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस दिखाने वाला हूं एक जेन्युइन एप्लीकेशन के ऊपर, और आपके Bank Account में तुरंत ट्रांसफर हो जाएगा। तो सिंपली इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है, जो कि वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा। एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद सिंपली अपना मोबाइल नंबर डाल देंगे। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल के वेरीफाई कर लेंगे। उसके बाद ईमेल एड्रेस डालने का ऑप्शन आ जाएगा। सिंपली आपका ईमेल आईडी सिलेक्ट कर लेंगे। आपके फोन पर जो भी ईमेल आईडी लॉगिन है कोई दिक्कत नहीं है। सिंपली ईमेल आईडी डाल के वेरीफाई करने के बाद आपके सामने एक पासवर्ड एट डिजिट सेट करने का ऑप्शन आ जाएगा। सिंपली आठ डिजिट का पासवर्ड डाल के आप सेट कर लेंगे, अकाउंट क्रिएट हो जाएगा और आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाएगा, एप्लीकेशन का जो मेन इंटरफेस है। और यहाँ पे कैसे ट्रांसफर करना है आगे दिखाता हूँ, क्योंकि स्क्रीन रिकॉर्ड करके आपको दिखा नहीं पाऊंगा, मुझे कैमरे के पीछे जाके दिखाना पड़ेगा। सो, सबसे पहले आपको ऐड मनी करना है। सिंपली यहाँ पे लोड मनी पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे अमाउंट डालेंगे, जितने भी अमाउंट आप ट्रांसफर करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं डाल देता हूँ दस हज़ार और यहाँ पे ऐड टू वॉलेट के ऊपर क्लिक कर दिया। जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने ऐसा कुछ पेमेंट मोड का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपका जो क्रेडिट कार्ड का डिटेल्स है डाल देंगे, card number, month expiry, CVV और कार्ड होल्डर का नाम, सब कुछ डालने के बाद सिंपली यहाँ पे पे ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगा, ओटीपी डाल के वेरीफाई कर लेंगे। जैसे वेरीफाई कर लेंगे दोस्तों, यहाँ पे आपके वॉलेट में पैसा ऐड हो जाएगा। इस पैसे को वापस Bank Account में, अपने मनपसंद Bank Account में ट्रांसफर करने के लिए क्या करना है, देखिए यहाँ पे simply add to bank account कर सकते हैं या फिर यूपीआई आईडी डाल के भी यूपीआई अकाउंट में, मतलब Bank Account में ट्रांसफर कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं Bank Account पर क्लिक किया। Bank Account पर जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाएगा। जिस भी Bank Account में ट्रांसफर करना चाहते हैं सिंपली सिलेक्ट कर लेंगे, Bank Account का नंबर डालेंगे, आईएफएससी कोड डालेंगे, कंटिन्यू करेंगे और आपके वॉलेट में जो पैसा है उसी वॉलेट से डेबिट हो जाएगा। कैसे करना है आपको दिखा देता हूं। सिंपली मैं bank account details, bank account details डालने के बाद कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद आप देख सकते हैं इनसफिशिएंट बैलेंस, क्योंकि वॉलेट में मेरा पैसा नहीं है और मैंने अभी तक ऐड नहीं करा। और दोस्तों यहाँ पे वॉलेट में पैसा ऐड करने से पहले आपको एक छोटा सा केवाईसी करना पड़ता है। यहाँ पे अकाउंट में, यहाँ पे टू लाइन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे नीचे की तरफ जाना है आपको माई अकाउंट में और यहाँ पे देख पाएंगे केवाईसी स्टेटस टिक मार्क लगा हुआ है, लेकिन आपके केस में यहाँ पे रेड मार्क रहेगा। अपडेट केवाईसी पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे voter card, driving licence, PAN card या फिर आधार कार्ड, कोई भी एक डॉक्यूमेंट डाल के आप केवाईसी कंप्लीट कर लेंगे। केवाईसी कंप्लीट करने के बाद ही आप यहाँ पे पैसा ऐड कर सकते हैं।